पिताजी वहाँ से सीधा आए, केवल एक छोटे से बक्से में लोहे के माताजी के जो ड्रेस वगैरह लेकर के आए, यहाँ आकर के एक एक पैसे का उन्होंने बिस्कुट बेचा।
नमस्कार, मैं आप ही का होस्ट, आप ही का दोस्त आरजे सागर आपके साथ, और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं हमारे शो में जिसका नाम है the Sindh To Hind Show. और आज हमारे बीच एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जिन्होंने ना केवल अपने सिंधी समाज में परंतु अपने राजनीतिक जीवन में भी ऐसे मुकाम हासिल किए हैं जो अविश्वसनीय हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं हमारे अजमेर के चहेते विधायक श्रीमान Vasudev Devnani जी की। इन्होंने बहुत ही कम उम्र में आरएसएस ज्वाइन किया, उसके बाद 9 साल तक राजस्थान स्टेट के एबीवीपी प्रेसिडेंट रहे और उसके बाद 2003 में जब पहली बार इन्होंने चुनाव लड़े तो 45% वोट्स के साथ इन्होंने जीत हासिल की और इस जीत का सिलसिला अभी भी कायम है, चाहे वो 2003 के चुनाव हो, 2008, 2013 या फिर 2018, ये अभी भी एमएलए के रूप में कायम है और ये दो बार राजस्थान में कैबिनेट मिनिस्टर भी रह चुके हैं। सर, सबसे पहले मैं यही पूछना चाहूंगा कि क्या मंत्र है इस सक्सेस का, चार बार लगातार विधायक?
साधारणतया व्यक्ति जो जन के साथ काम करता है वो सरल रहे, सहज रहे, सुलभ रहे और लोगों के बीच में रहे, उनके दुख सुख में वो काम आए, उससे लोगों का जुड़ाव बढ़ता है।
जी। जी।
और साथ में जो लोगों की अपेक्षाएं हैं वो बिना किसी भेदभाव के उनके पूरी करने की ईमानदारी के साथ चेष्टा करें तो लोग जुड़ते हैं।
जी।
तो मैंने अनुभव किया कि यहाँ पर आप अपना दरवाज़ा खुला रखो, जो भी व्यक्ति आया है उसे प्रेम से मिले, प्रेम से मिलकर के उनकी समस्या सुने।
जी। जी।
समाधान तो एक सिस्टम में जितना संभव होता है व्यक्ति करे, लेकिन उसकी निष्ठा में, नीयत में लोगों का विश्वास जगह कि वह उनके लिए प्रयत्नशील है।
जी।
और साथ में कुछ नए नए आयाम, जैसे एक तो होता है कि खुद के कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए आदमी क्या करता है, उसका जुड़ा होता है।
जी।
एक आप एमएलए के नाते वहाँ की नीतियों पर कितना बोलते हो, वहाँ की आपकी भागीदारी विधानसभा में कितनी है, फिर यदि मंत्री का दायित्व रहा तो पर्टिकुलर उस विभाग में आप कितनी ऊंचाइयाँ छूते हो, कितने नवाचार करते हो, उसका भी प्रभाव जाता है।
जी। जी।
जिसमें उदाहरण दो, शिक्षा का दायित्व मेरे पास दोनों बार था, तो मैंने राजस्थान की शिक्षा को 26वें नंबर से दूसरे नंबर पर मैं ले आया।
जी। क्या बात है सर।
तो एक उससे लगा कि चलो हमने जन कुछ विभाग के लिए कुछ किया, मेरे आम शिक्षकों के लिए कुछ किया, शिक्षकों की समस्याओं का समाधान किया। हर तीन महीने में शिक्षकों से भी मैं मिला करता था। सारे जितने संगठन हैं, चौपन के आसपास संगठन है, लेकिन सबसे फ्रीली मिलना जुलना था।
जी।
और साथ में नवाचार, जैसे यहाँ पे मेरे को था कि महापुरुषों के पाठ पुस्तकों में नहीं है, तो पहले अकबर महान पढ़ाया जाता था, उसको मैंने प्रताप महान को पाठ पढ़ाना शुरू किया।
जी। जी।
200 से अधिक वीर और वीरांगनाओं के पाठ जोड़े।
अपने सिंधी संत भी समाज के हैं, उनको भी जोड़ा। हर समाज के, हर वर्ग के, जैन समाज और दूसरे सबके जो महापुरुष हैं, सबको उस पाठ्यक्रम में जोड़ा। वीर सावरकर जैसे व्यक्ति का भी नाम जोड़ा, पाठ जोड़ा।
जी।
तो मुझे लगता है कि उसके कारण से निबार पीठ के भी एक पाठ को जोड़ा। तो मुझे लगता है कि उससे लोगों को लगा कि अपनापन, कि आज शिक्षा मंत्री बने, पढ़े लिखे हैं, कि मैं कॉलेज में प्रिंसिपल रहा, इसका मुझे अनुभव भी था।
जी सर। हम्म।
दूसरा उसमें वहाँ समाचार से भ्रष्टाचार मुक्त आदमी व्यक्ति को आ, काम दे।
जी।
तो मुझे लगा कि शिक्षा के अंदर भी मैंने काउंसलिंग सिस्टम से लेके स्टाफ पैटर्न कई नीतियों में परिवर्तन किया, जिसके आधार पर भ्रष्टाचार मुक्त शिक्षा विभाग बनने लगा, उसका प्रयास हुआ।
एग्जैक्टली।
और यहाँ भी व्यक्ति आज पूरे राजस्थान में कोई अंगुली न उठा सके, इस प्रकार का व्यक्ति का व्यवहार, सोच और कर्म ये रहनी चाहिए, उसका मैंने प्रयत्न किया। उसका परिणाम है कि अजमेर की जनता ने लगातार मुझे आशीर्वाद दिया।
जी।
मैं युवाओं के बीच में, महिलाओं के बीच में, व्यापारियों के बीच में हमेशा सदैव बना रहा।
जी सर।
इस नाते मुझे लोगों ने प्यार और स्नेह दिया है, उस नाते मैं आज इस स्थिति में पहुंचा हूँ।
क्या बात है सर।
केवल एक जानकारी दे दूँ, मैंने कभी राजनीति की सोचा भी नहीं था। मैंने तीस वर्ष तक विद्यार्थी परिषद में विद्यार्थियों के लिए काम किया, जिसके कारण भी मुझे कई दायित्व मिले।
जी।
और साथ में राजनीति में आने के बाद उस समय सोचा करता था कि अच्छी शिक्षा मिले, तो जब विद्यार्थी था तो सोचता था कि मैं लेक्चरर बन के ठीक करूँगा। जब लेक्चरर बना सोचा प्रिंसिपल काम नहीं करने देता, और जब प्रिंसिपल बना तो लगा कि तो शिक्षा मंत्री तय करता है।
जी।
मुझे लगा कि ईश्वर ने चारों दायित्व पे मेरे को अवसर दिए, जिसके लिए मैंने काम किया।
यही क्वालिटीज़ आपको सबसे अलग बनाती है। सर एक और सवाल करना चाहूँगा, जैसा कि आप भी सिंधी समाज से बिलोंग करते हैं, तो सबको ऐसी एक्सपेक्टेशंस होती है कि ये सिंधी है, ये तो व्यापार ही करेगा, तो आपने कैसे राजनीति को अपनाया?
मैंने कहा कि मैं बचपन से आरएसएस का स्वयंसेवक हूँ, रहा हूँ और हूँ।
जी।
उसके बाद स्टूडेंट फील्ड में मुझे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद नाम का एक संगठन है, जो आज विश्व का सबसे बड़ा छात्र संगठन है, उसे मैंने काम करना शुरू किया और तीस साल तक अनवरत उसे पूरे राजस्थान में घूमते हुए उस संगठन में काम करने का अवसर मिला।
जी। जी। जी।
उसमें प्रदेश का अध्यक्ष भी रहा आठ साल, सत्रह साल उपाध्यक्ष भी रहा, दो साल मंत्री भी रहा, वो दायित्व को निभाता रहा।
हम्म।
फिर संघ का दायित्व मिला। उससे फिर अचानक जब मैंने कहा कि विद्यार्थी रहते हुए स्वप्न था कि अच्छी शिक्षा दे सकूं, लेकिन उसमें फिर मेरे को संगठन की ओर से कहा गया कि आप अजमेर से चुनाव लड़ो।
जी। जी।
मैं उदयपुर में कॉलेज में प्रिंसिपल रहा, उस नाते मेरी इच्छा तो नहीं थी, लेकिन जब संगठन ने तय किया उसके बाद फिर यहाँ आने के बाद मैं राजनीति 2003 में यहाँ से शुरू किया और तीन से आठ मंत्री रहा।
हम्म, हम्म। जी।
फिर जब हमारी सरकार नहीं गई, उसमें सक्रिय भूमिका संगठन के अनुसार में भी अंदर, बीजेपी के अंदर प्रदेश के कई मुझे प्रोजेक्ट्स मिले, कई मेरे को योजनाओं में जोड़ा, उस सबको मैं करता रहा।
जी।
एक बीजेपी में अच्छे लोग खड़े हों, इसलिए प्रशिक्षण भी हमने एक विभाग बनाया जो मेरे जिम्मे रहा।
जी। हम्म।
उसमें कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण देना कि नेशन फर्स्ट किस प्रकार के भाव जाए और संगठन में किस प्रकार से काम किया जाए, उस अनुभव को रखते हुए मैंने किया। और कई अच्छे लोगों को विद्यार्थी परिषद में रहते हुए मैंने आज चुनाव लड़वाया। आज मुझे खुशी है कि वो लोग राजनीति में पहले आ गए और अच्छे पदों पे हैं।
जी।
जैसे कालीचंद सराफ मंत्री रहे, उनको मैंने राजस्थान यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़ाया।
हम्म, हम्म। जी। जी।
गजेंद्र सिंह जी हैं जो अभी केंद्र में मंत्री हैं, उनको मैंने जोधपुर यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़वाया विद्यार्थी परिषद के नाते।
हम्म, हम्म। हाँ जी, हाँ। हम्म।
भूपेंद्र यादव हैं, वो अजमेर के गवर्नमेंट कॉलेज में चुनाव लड़े।
हम्म। जी।
इसका मुझे अच्छा लगा कि मेरे को धरती पे रह करके, ज़मीन पे रहते हुए लोगों को, कार्यकर्ताओं को का अवसर मिला, उन्होंने काम किया, अपनी गुणवत्ता के वो आगे बढ़े, इसलिए मन में बड़ी खुशी हुई।
जी।
जो मेरा राजनीति में बहुत अधिक शुरू में रुचि था, संगठन का काम करने का था, इस नाते में देर से आया, लेकिन आने के बाद भी संगठन ने दो बार मंत्री का दायित्व दिया और जनता ने चार बार जिताया।
जी। जी।
ये मैं समझता हूँ मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जी। जी।
और वहाँ आने के बाद मैंने कुछ काम भी किए हैं। अजमेर के कामों के तो शायद कभी फुर्सत में बैठेंगे तो अलग से बहुत सारे काम हैं जो मैंने करने की कोशिश की।
जी, जी, बिल्कुल सर, बिल्कुल। जी। सर ये पूछना चाहूँगा कि काफ़ी सारे सिंधी युवा हैं जो राजनीति में आना चाहते हैं, तो आप उनको कैसे प्रेरणा देंगे?
मेरा इसमें एक जुड़ाव है, वो राजनीति में आना नहीं चाहते।
ओके।
सिंधी कम्युनिटी बेसिकली व्यापार है।
जी।
आज व्यापार में ऐसा उनको फुर्सत नहीं मिलती।
जी।
हमने कुछ लोगों को आज भी जैसे पार्षद के चुनाव आते हैं उस समय तो कुछ लोग आते हैं हम जुड़ना चाहते हैं, लेकिन पाँच साल चार साल तक जब उनको कोशिश करते हैं, जिन्हें अवसर बहुत है, संगठन में आए, संगठन में वहाँ पे मंडल से लेकर के शहर जिले में जुड़े और जुड़ने के बाद जो राजनीति में अवसर आते हैं उसका निश्चित उनको भी अवसर उपलब्ध कराएंगे।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
आज मेरे आने के पहले अजमेर में केवल एक ही पार्षद थी सिंधी समाज की, और उसके बाद मेरे आने के बाद हमने सात लोगों को टिकट दिया, उसमें पांच लोग जीते और अभी भी सिंधी समाज के चार लोग आज भी पार्षद हैं।
जी, जी। जी।
इसलिए मैंने आकर के बढ़ाने की कोशिश की। एक मंडल अध्यक्ष भी सिंधी समाज के हैं, एक ज़िले के एक उपाध्यक्ष भी सिंधी समाज के हैं, उसके अलावा भी बाकी विभिन्न समितियों में लोग हैं।
जी।
लेकिन मेरी तो एक उनसे शिकायत तो नहीं कहूँगा, लेकिन एक जो मेरे के लिए लगभग आग्रह रहता है कि भैया समय निकाल करके पार्टी में आओ, पार्टी को समय दो, तो निश्चित रूप से हमारा welcome है।
जी। जी।
सिंधी समाज प्रारंभ से ही Sindh को छोड़ने से बाद से आज तक राष्ट्रवाद और देश के प्रति समर्पित रहा है। इसलिए बीजेपी के साथ उसका जुड़ाव या पहले जनसंघ के साथ जुड़ाव या आरएसएस का जुड़ाव, उसका स्वाभाविक जुड़ाव है जो आज भी उनके जुड़ा है।
जी। जी।
और मुझे लगता है कई बार मतदान करते समय कांग्रेस को यही शिकायत है कि 90% सिंधी समाज के लोग बीजेपी को सपोर्ट करते हैं।
जी, जी। सर एक और सवाल पूछना चाहूँगा, आपकी जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, इनके आपके जो लीडर हैं नरेंद्र मोदी जी, इनसे आप क्या प्रेरणा लेते हैं?
देखो, उनसे प्रेरणा दो प्रकार की है। एक, सदैव सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास, इन बातें बड़ी प्रेरणादायक है।
सबका विकास। जी।
जैसे रहते हैं तो आप कई बार अपने टोली में फंस जाते हो, सबको साथ लेकर के चलना, सबका विश्वास ग्रहण करना और सबके लिए प्रयत्न करना, ये सबसे बड़ा है।
जी। हम्म। जी। जी।
और दूसरा उनसे वो अट्ठारह अट्ठारह घंटे काम करते हैं।
हम्म।
हालांकि तेरह चौदह घंटे मेरे भी काम करने का स्वभाव शुरू से रहा है और आज भी मैं चाहे कोई कितने भी के आयु का, लेकिन उसके रहते हुए मैं सब चौदह घंटे जनता के बीच में रहता हूँ, काम करता हूँ।
जी। जी।
तो ये उनसे दो बड़ी प्रेरणा है।
जी।
तीसरा, उनके मस्तिष्क में इनोवेशन, यानी मैंने उनसे पांच बातें सीखी। एक तो भ्रष्टाचार मुक्त, तो मैंने अपने शिक्षा विभाग में शुरू किया और आज भी मेरे जीवन में मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि कोई एक पैसे का आरोप नहीं लगा सकता।
जी। जी।
ये मोदी जी के और पुराने संस्कार का एक भ्रष्टाचार मुक्त, मैं कोई आरोप न लगे। आज उनके मंत्रिमंडल में किसी के ऊपर भी एक भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लग पाया।
जी। नहीं।
दूसरा, आत्मनिर्भर भारत बने, उसके लिए जवानों के लिए स्टार्टअप से लेकर के इस प्रकार कई योजनाएं, मुद्रा बैंक से लेकर के कई प्रकार की योजनाएं शुरू की, उसमें सहभागी बनना।
जी।
तीसरा, गरीबों के लिए काम करना, जैसे पाँच किलो अनाज वगैरह देते हैं तो यहाँ जो कोई बस्तियाँ हैं गरीब, उन्हें मैंने आना जाना, उनके विकास के लिए कुछ सोचना, उनके लिए मैं कुछ कंट्रीब्यूट करना, उसमें मैंने प्रयत्न किया।
जी। जी।
ऐसे जो उनके सोच है और साथ में हमेशा देश के लिए और समाज के लिए सोचना, वो स्वयं के लिए नहीं सोचते, तो वो उनकी प्रेरणा है कि स्वयं आज हम अपने लिए नहीं सोचते।
जी।
जो भी कुछ है नेशन फर्स्ट है, उसके बाद पार्टी सेकंड है, व्यक्ति लास्ट है।
हम्म। जी।
इसको लेकर के ये बहुत बड़ी उनकी प्रेरणा है जो आज हर कार्यकर्ता को तक हम पहुंचाने का प्रयत्न करते हैं। दूसरा, संगठन सर्वोपरि, आज भी वो संगठन को सर्वोपरि मान करके काम करते हैं।
हम्म। जी।
जो कुछ है संगठन, बिना संगठन के व्यक्ति नहीं है।
जी। नहीं है।
तो लेकिन इस प्रकार संगठन और व्यक्ति दोनों मिलकर के समाज में इस प्रकार की जो उनको कुछ बातें हैं वो आज ही मुझे लगता है कि देश के लिए बड़ी प्रेरणादायी है और उनकी जो योजनाएं हैं उसको नीचे जन तक पहुंचाना, इसका मैं प्रयत्न कर रहा हूँ।
पहुंचाना। जी।
This video is powered by Value Plus Store, a unit by Rufort. They have the best deals on all branded electronic items. You can visit them today for the best rates and their address is Vaishali Nagar, Ajmer. You can contact them at 946 0073737. Their Instagram ID is Value Plus Ajmer.
Sir, आपने बहुत सारी योजनाओं पर काम किया है। मैं ये पूछना चाहूँगा कि ऐसी कोई योजना पर हम काम कर सकते हैं कि सिंधियों को रोजगार दिया जाए?
तो सिंधी प्रारंभ से ही व्यापार वर्ग से है और उस जैसा मैं समझता हूँ कि व्यापार में कोई भी दूसरी कम्युनिटी उसके सामने नहीं टिकती, क्योंकि मैं यदि एक शब्द में कहूँ कि उसमें इतनी क्वालिटी है।
जी। नहीं है।
मैं दो क्वालिटीज़ की उदाहरण देता हूँ। एक जगह एक सिंधी और एक नॉन सिंधी शक्कर बेचने की दोनों ने दुकानें खोली।
जी। ओके।
दोनों सिंधी तो जितने में लाया था उतने में बेच रहा था, और जो नॉन सिंधी था वो एक रुपए का प्रॉफिट आके दुकान खोली है तो मैं कमाऊंगा।
हम्म। जी। जी।
तो पंद्रह दिन बाद उस नॉन सिंधी ने उससे पूछा, भैया फिर तूने दुकान ही क्यों खोली है कि तुम उसी में बेच रहे हो? उसने कहा ये बारदाने है ना, मेरी तो पंद्रह बोरी उठती है, तेरी एक बोरी उठती है, तो पंद्रह बोरी जो बारदाने हैं वो मैं बेच करके तुमसे ज़्यादा कमा लेता हूँ।
हम्म। वो क्या बात है।
यह मस्तिष्क का काम है।
जी।
सिमिलरली कई बार कहते हैं जो गंजे को कंगा बेच के आ जाए वह है सिंधी व्यापारी, यानी उसको कल्पना करें कि तेरे बाल आएंगे तो इस का उपयोग करना, इतना उसका विश्वास, ये सब लेकिन उसके लिए जो मोदी जी की योजना है, वास्तव में इस समय मुद्रा बैंक से लेकर के और आत्मनिर्भर, अब कई बड़े बड़े सिंधी पहुंचे भी अच्छी अच्छी जगह, मैं समझ इसका लाभ भी लिया है।
हम्म। वह सिंधी है, क्या बात है। हाँ। जी। जी।
आज छोटा सिंधी है व्यापारी तो इवन जो रेहड़ी वाले हैं उनको फ्रीली दस हज़ार का मिल रहा है।
हम्म। जी। जी।
प्रोजेक्ट है तो प्रोजेक्ट में दस करोड़ तक की बिना लोन के आज ऋण भी मिलता है।
हम्म। हम्म। जी।
उनको उठाएं, अपनी योजनाएं दें, प्रोजेक्ट दें, तो निश्चित रूप से स्टार्टअप में आज बहुत सारे सिंधी भी स्टार्टअप में आगे आए तो स्टार्टअप का लाभ लें।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो मैं समझता हूँ कि वो आएँ और कहीं उनको कठिनाई आ रही हो तो मैं बैठा हूँ, किसी बैंक से कोई कठिनाई आ रही है, सरकार में किसी तरह का कोई बात अटकी है, उसके लिए हम लोग सदैव तत्पर हैं।
जी। जी। सर एक और सवाल पूछना चाहूँगा कि काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता है कि हम सिंधी माइनॉरिटीज़ में आते हैं, रिफ्यूजीज़ में आते हैं, लेकिन उसके बाद भी कभी सिंधियों ने आरक्षण की मांग नहीं की। इस पे आप कितना गर्व महसूस करते हैं?
मुझे स्पष्ट कहने का मेरा का स्वभाव है, सिंधी कभी शरणार्थी बना ही नहीं।
जी।
हम पहले भी हिंदुस्तान में थे और आज भी हिंदुस्तान में, क्यों हमारा सनातन धर्म से, मान मर्यादाओं से, भारत से, जो उस समय हिंदुस्तान एक था, पाकिस्तान उसका पार्ट ही था, तब हमारा Sindh हमारे हिंदुस्तान में ही था।
जी। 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 हम्म।
जब इन्होंने पार्टीशन किया, हम हमारे हिंदुस्तान आ गए।
जी।
हमने कभी पाकिस्तान, हमको कोई शरणार्थी कहता मुझे गुस्सा आता है, हम शरणार्थी नहीं है, हम इस समय पुरुषार्थी हैं और पुरुषार्थी के साथ अब परमार्थी बन गए।
जी। जी। जी।
यानी हमने आके पुरुषार्थ किया और सारी कम्युनिटीज भी स्वीकार करती हैं कि भारत में वहाँ की इतनी कठिनाइयाँ, यानी मुझे अपने घर का ध्यान है, पिताजी वहाँ से सीधा आए, केवल एक छोटे से बक्से में लोहे के माताजी के जो ड्रेस वगैरह लेकर के आए, यहाँ आकर के एक एक पैसे का उन्होंने बिस्कुट बेचा और खुद भी पढ़ाई की और हमें भी उन्होंने पढ़ाया।
जी।
यानी ये है सिंधी।
तो काफ़ी सारे स्ट्रगल्स हैं जो हम लोगों ने सिंधियों के देखे हैं।
इस स्ट्रगल करने के बाद आज हर बिजनेस में सिंधी सर्वोपरि है, यानी दूसरों को नौकर रखता है, उसे काम करता है, क्यों उसके 24 घंटे काम करने का स्वभाव है और उसका दिमाग भी चलता है।
जी। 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 जी।
इस कारण से सिंधी कम्युनिटी आज शरणार्थी कमी नहीं रही, वो आकर के अपने पुरुषार्थ से उन्होंने अपने देश में अपना वजूद खड़ा किया है।
जी। जी।
लेकिन दो जगह सिंधी समाज के लोगों ने वैक्यूम छोड़ा। व्यापार में तो आगे बढ़ गए, हमने आज पैसा भी कमा लिया, आज हम में से शायद गरीब, ऐसा गरीब लोग होंगे, लेकिन वो नहीं है जो स्थिति पहले थी और सुप्रीम बन गए।
जी। होंगे। जी।
और आज इनकम टैक्स पे ही में 24% से ज़्यादा इनकम टैक्स सिंधी कम्युनिटी के लोग व्यापार व्यापार से देते हैं।
जी सर।
ये गर्व का विषय है।
जी।
तो मुझे लगता है कि हम दो जगह जहाँ मैं बार बार कहता हूँ कि सिंधी समाज को आगे आना चाहिए, नंबर वन राजनीति, नंबर वन प्रशासन।
प्रशासन।
अब प्रशासन में हम ढूंढता हूँ तो आर एस I S हमको सिंधी समाज के लोग अंगुलियों पे गिनने जितने मिलते हैं।
जी।
मेरे को पिछली बार जब शिक्षा मंत्री था, मुझे वाइस चांसलर बनाने के लिए सोचा कि सिंधी को बनाया जाए, लेकिन उपलब्ध नहीं होते। बाद में एक मिले जिसको मैंने पहला सिंधी आज राजस्थान में वाइस चांसलर मेरे रहते हुए बना।
ओके।
तो इसलिए वाइस चांसलर बने, शिक्षा में आए और प्रशासन में नेचुरल है, पदों के आधार पर अपने कम्युनिटी का आदमी मदद कर सकता है, हम प्रशासन में जाएं। और प्रशासन के साथ साथ आज राजनीति में भी निर्णय होते हैं। तो अभी अभी जैसे मध्य प्रदेश में आए, मध्य प्रदेश बीजेपी के महामंत्री प्रदेश के एक सिंधी समाज के व्यक्ति हैं, तो राजनीति बनाने हम एक एक स्टेट में एक एक दो दो ही सिंधी आज विधायक हैं, जो कि बाकी लोगों को आना चाहिए।
जी। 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 जी।
लेकिन बाकी लोग राजस्थान है, जब पहली बार दो सिंधी मंत्रिमंडल में वसुंधरा जी के रहे, ये शायद पहला, बाकी जगह तो अब गुजरात में कोई नहीं है, महाराष्ट्र में कोई नहीं है, पहले रहे वहाँ पे हशु अडानी वगैरह, पहले वहाँ पे महाराष्ट्र में प्रभावी मंत्री में रहे, और ये देश में कहते तो लाल कृष्ण आडवाणी यानी वो प्रधानमंत्री तक पहुंचे।
हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। जी। जी। जी।
इसलिए सिंधी समाज के लिए अवसर हैं, लेकिन समय निकाल करके जुड़े।
जी।
और बाकी समाजों में वैसे जो अपनी मूल धारणा है कि जैसे दूध के अंदर शक्कर के मिल जाते हैं, तो सिंधी समाज तो सब में घुल मिल गया है, सबको साथ लेकर के आगे बढ़े तो निश्चित रूप से बहुत सारे अवसर हैं।
जी। हुँ। घुल-मिल जाता। जी।
और उसके कम्युनिटी के लिए तो आप पूछेंगे या मैं वैसे कह दूं कि अपनी सिंधी भाषा के प्रति कमिटमेंट कमज़ोर होता जा रहा है।
जी।
आज हम भी आपस में जब सिंधी मिलते हैं तो हिंदी में बात करेंगे, घर में पोते पोती बच्चों के साथ हिंदी में बात करेंगे, हिंदी ज़रूर बात करें, जाने, अंग्रेजी भी जाने, मराठी भी जाने, कोई बात नहीं, लेकिन मूल जो अपनी भाषा है उसको घर में बोलना चाहिए।
जी। जी।
और घर में तो कम से कम अपनी भाषा बोलें, उसके लिए प्रयत्न भी कर रहे हैं।
जी।
उसके कारण मैं भी पांच सात संगठनों के माध्यम से अजमेर में भी कोशिश कर रहा हूँ, बाकी भी कर रहा हूँ।
जी।
जो आप अगले प्रश्न पूछेंगे तो मैं इसका ज़रूर उत्तर।
जी, बिल्कुल सर, मेरा अगला सवाल यही था कि जैसे कि काफ़ी सारे यंगस्टर्स जो हैं वो सिंधी भाषा को भूलते जा रहे हैं, Sindhi culture को भूलते जा रहे हैं, तो इसमें हमारे क्या प्रयास हैं कि वो Sindhi culture को ना भूलें, हमारी भाषा को ना भूलें?
इसके लिए सामाजिक संगठन कुछ सक्रिय हुए हैं।
जी।
जैसे अजमेर में एक सिंधी संगीत समिति है, वो हर महीने डेढ़ महीने में इस प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन करते हैं जिसमें कल्चर आए और सिंधी पहाके उसको कहते हैं मुहावरे भी उसके अंदर आए, कि प्रतियोगिता और नृत्य आए, सिंधी नृत्य आए और कई प्रकार की भाषा से लेकर के महापुरुषों के जन्मदिन, मास्टर चंद्र का जन्मदिन है, बाकी संत कंवरराम का जन्मदिन है, इन सबको उन्होंने उसके अंदर मनाने का शुरू किया है।
ओके। जी। हम्म, जी। जी।
फिर सिंधी समाज के लड़के पढ़ाई में आ गए हैं, अभी तो आठवीं पढ़ करके छोड़ देते हैं, चलो दुकान पे।
जी। हम्म। दुकान पे।
तो उसके लिए मैंने लगभग सिंधी शिक्षा विकास समिति उसके नाम से 300 बच्चों को निःशुल्क उनकी फीस हम लोग जमा करा रहे हैं, ताकि स्कूल बच्चे जाएं, उनकी जितनी फीस है वो हमारी संस्था उनको दे रही है।
क्या बात है सर। हम्म, हम्म। जी सर।
उसके अलावा भी सिंधी समाज के कई और संस्थाएं, अब चेटीचंड आता है, चेटीचंड मुझे आज गर्व के साथ कह सकता हूँ कि पूरे भारत में अजमेर में ऐतिहासिक जुलूस निकलता है और उसका संयोग से संरक्षक बनने का 20 साल से मेरे को जिम्मेदारी देते हैं।
जी। निकाला जाता है, सही बात है सर। जी। जी।
लेकिन आज वह जो जुलूस निकलता है और जब लोग कहते हैं वाह रे सिंधी वाह, वो जुलूस को देख करके तो सिर जो है गर्व के साथ ऊंचा होता है कि मेरे समाज के लोग इसमें रहते हैं।
हमारे सिंधी वाह। जी सर।
और झूलेलाल जी के इष्ट देव की कृपा से अब जैसे आज से वो कल से वैसे शुरू हो गया चालियो, तो लोग व्रत भी रखते हैं, पढ़ा रहे हैं, तो आज संस्कृति तो है।
चालिए, हाँ जी। जी। जी।
और आज भी सिंधी महिलाओं ने इस संस्कृति को घर में जिंदा रखा है।
बनाए रखा है।
लेकिन बच्चे जो आए मिक्स हो गए, सब में मिक्स होना चाहिए, लेकिन अपनी भाषा को नहीं भूलना चाहिए।
जी।
हम गर्मी के दिनों में एक एक महीने की सिंधी क्लासेस भी यहाँ पे चलाते हैं और एक नया कोर्स है 100 घंटे का और एन सी पी एस एल ने शुरू किया है, जिसके आधार पर 100 घंटे आप पढ़ा लो, उस अध्यापक को वेतन भी हम उससे भारत सरकार से हम लोग दिलाते हैं।
जी। हम्म।
पहले वो 12,000 था, इस साल से बढ़ के उसको 25,000 करवाया।
क्या बात है सर।
लेकिन लोग आए, लोगों अप्रोच हो, इसके प्रति सामाजिक संस्थाएं भी जुड़े, उनमें सोच भी पैदा करें। और बुजुर्ग कम्युनिटी में तो है, लेकिन नई जो पीढ़ी आ रही है, इसलिए मेरा एक ही दो चार उसके उदाहरण भी कई बार आग्रह करता हूँ कि पहला आग्रह कि घर में सिंधी बोले, उसके लिए अपने घर में सवेरे उठ करके आधा घंटा सिंधी म्यूजिक वो चला दे, चाहे आपके लाडे हैं, चाहे भाई भजन है, चाहे सिनेमा सिनेमा के गीत, what ever you feel, उसको चला दोगे तो बच्चों के होठों पे अपने आप सिंधी।
हम्म। जी। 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 हम्म।
अभी बच्चे देखते हैं ना गाने कैसे वो बोलने शुरू कर जाते हैं टीवी को देख करके, यदि वो वहां पे रोज आप आधा घंटा म्यूजिक चला दो, अपना सीख जाएंगे।
हाँ जी। हाँ। जी सर। जी सर।
घर में अपने कम से कम Sindh का चित्र अवश्य रखें, बच्चों को बता सकें बेटा ये सखर है, ये लाड़काना है, ये जेकबाबाद है, हमारा Sindh है, जो आज नहीं कल हम इसको लेंगे, हम चलेंगे।
हम्म। जी। हम्म। जी। लेंगे। जी सर।
इस प्रकार का उनमें भाव, जैसे जीजाबाई ने शिवाजी किया था, वैसे माताएं उसको आग्रह करें।
जी।
एक झूलेलाल का चित्र हमारे सबके घर में रहे, ये हमारे इष्ट देव है, बच्चों को नई जनरेशन को उसका मालूम पड़े।
हम्म। जी सर। जी सर।
चौथा आग्रह करता हूँ कि कोई छोटा न्यूज़पेपर या कोई पत्र पत्रिका अपने टेबल पर रखें।
जी।
घर में आएगा तो कि माँ भी पढ़ेगी, भाभी भी पढ़ेगी, पत्नी भी पढ़ेगी, लड़की भी पढ़ेगी, तो कम से कम उसे सिद्धि का इसे जुड़ाव उस व्यक्ति का होगा।
जी सर।
ऐसे तीन चार मैं आग्रह करता हूँ। जो सिंधी त्योहार है उसको भी मनाएं।
जी।
तो चेटी चंड और चालियो ये दो तो सार्वजनिक रूप से मनाते हैं।
जी।
और सिंधी जितनी दरबारें हैं उन संतों से भी मैंने हाथ जोड़ कर निवेदन करता हूँ कि आप इस भाषा के लिए थोड़ा सा आप भी, क्यों आज संतों का जो वाणी है उसमें से कही हुई बात, लेकिन वहाँ नई जनरेशन जाती नहीं।
हम्म। जी। जी।
तो माता पिता से आग्रह करूंगा, बच्चे जैसे मेरे आज संस्कार पड़े, पिताजी मेरे छोटा था तो मेरे को अपने साथ पकड़ करके ये धार्मिक इन कथाओं में इत्यादि कभी कभी ले जाते थे।
जी। जी।
तो बच्चों के साथ शाम को घर पे झूलेलाल की आरती करो, बच्चों को साथ लेके करो, अपने आप संस्कृति भी आएगी, अपने मर्यादाएं मान मर्यादाएं भी जिंदा रहेंगी और परंपराएं भी जीवित रहेंगी।
जी सर, क्या बात है। जी। काफ़ी सारे सिंधी यंगस्टर्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं जो आजकल सोशल मीडिया पे भी बहुत ट्रेंड कर रहे हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
उनके लिए मेरा आग्रह रहेगा कि कुछ समय बाकी सारे कामों के साथ सिंधी समाज के लिए भी अपना कंट्रीब्यूशन दें।
जी।
तो इस प्रकार का जिससे सिंधुत्व जगे, और मैं सिंधुत्व और हिंदुत्व को एक ही मानता हूँ।
जी। हम्म। जी।
हाँ, मूल रूप से हिंदू हैं, हिंदुत्व है, राष्ट्रवादी हैं, यह मूल रूप से हैं।
हम्म। जी। जी है।
इस नाते कई बार मेरा आग्रह रहता है कि इस राष्ट्रीयता के साथ जो सिंधी समाज जुड़े उसके लिए ये जो अपना सिंधी फिल्में भी बने, अब पिछले दिनों कुछ बननी शुरू हुई हैं, और अजमेर में भी दो फिल्म मेरी सिंधी संगीत समिति ने निःशुल्क आज पंद्रह पंद्रह दिन हमने दिखाई है, तो उससे जुड़ाव तो हुआ है।
जी। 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 निःशुल्क जी सर।
लेकिन नौजवान इसके साथ लाभ उठाएं और अपने जब एम्प्लॉयज रखें उसमें भी इस प्रकार की चर्चा करें और अच्छे कामों को प्रोत्साहित करें।
हम्म। जी।
जो भी सिंधी नवयुवक कहीं भी आगे बढ़ना चाहता है उसे निश्चित रूप से सपोर्ट करें।
जी।
तो बड़े बड़े हम पद तो हो गए, लेकिन आज ही मुझे होता है कि उनका जैसे कोई राजनीति में आता है तो राजनीति में करने वाले को सपोर्ट इंडस्ट्रियलिस्ट बड़े लोग उसको करें, या अपने इन्फ्लुएंसर हैं तो उनके काम में हम राष्ट्रीय तो भी जगे, सिंधुत्व भी जगे और खुद भी आगे बढ़ें और मोदी जी को भी आगे बढ़ाएं।
जी। जी।
इस प्रकार के सामाजिक वातावरण तैयार करें कि इस कम्युनिटी को कहीं ना कहीं हम आगे लाने में सहभागी बन रहे हैं।
जी।
ये मेरा इन्फ्लुएंसर से अपेक्षा है तो आगे बढ़ें। लेकिन समाज के बारे में भी 24 घंटे में से एक आधा घंटा ये एक घंटा जब अपने समाज के लिए भी सोचें, उस इन्फ्लुएंसर के माध्यम से कई लोग देख करके अपने बारे में धारणा भी बनाते हैं, तो धारणा बना के पॉजिटिव सकारात्मक धारणा बने कि यह व्यक्ति है जो अच्छा व्यवसायी हो सकता है, इसको व्यवसाय की उसको जानकारी, उसका प्रभाव जमे, उसको नई नई योजनाओं से इन्फ्लुएंस कराए।
जी। जी। जी।
जैसे आज मोदी जी की योजना है कि मैं समझता हूँ हमारे लोगों को पता ही नहीं होगी। आज मुझे पूछोगे तो 106 योजनाओं को निश्चित रूप से बताने में कठिनाई आएगी।
जी।
तो इस प्रकार की योजनाओं का उन सिंधी समाज के लोगों तक है, उनका कोई ऐप बनाए, उस ऐप के द्वारा भी अपने इन्फॉर्मेशन उस पर डालें, कोई पेज है, कोई फेसबुक है, तो ये इन्फ्लुएंसर्स जो है अपने अपने माध्यम से समाज के लोगों का व्हाट्सएप पे ग्रुप बना करके जोड़ दें और ये कन्वे करें, उससे व्यक्ति जुड़ेंगे।
जी। जी।
ऐसे कई प्रकार के आयोजन हो सकते हैं जिसमें इन्फ्लुएंसर जुड़ा है। मुझे उस दिन खुशी हुई जिस दिन यहाँ पे इन्फ्लुएंसर की मीटिंग हुई, उसमें लगा छः सात तो सिंधी समाज के उसे तो मैंने कहा भी था हमारे साथी को, अनिल जी को, कि इन छः के साथ एक बार चाय पे घर पे बैठें और तय करेंगे वो क्या कर रहे हैं और आगे क्या कर सकते हैं और मैं उसमें क्या मदद कर सकता हूँ, इस पर बैठेंगे।
जी। सिंधी थे। जी जी। जी। जी sir.
This video is co-powered by Shri Garments. This is the best place to buy all types of branded hosiery items. You can visit them today for the best deals. Their address is Madar Gate, Ajmer. You can contact them at 963686196 1. Their Instagram ID is Shri Garments Ajmer.
जब सिंधी समाज की बात आती है तो सर बात आती है सिंधी व्यंजनों की। इतने सारे स्वादिष्ट व्यंजन हैं हमारे बीच में, जैसे दाल पकवान, कढ़ी चावल, मीठा लोला। आपका कौन सा फेवरेट है?
<laughs> ये बताना तो कठिन है, बाकी निश्चित रूप से कढ़ी चावल बहुत मेरे को पसंद है। वैसे तो बीच में वो गीत भी आया था, छोला डबल का गीत भी आया था, और साथ में सिंधी व्यंजन में ये बीह की जो सब सब्जी होती है वो एक बहुत स्वादिष्ट होती है, शायद उसे कमल ककड़ी या अलग अलग लोग अलग अलग भाषा कहते हैं, वैसे वो है।
जी। जी। जी।
और दाल पकवान तो मैं समझता हूँ सभी नाश्ते का अपना बड़ा स्वभाव रहा है।
जी। दाल पकवान। स्वभाव है। जी सर।
और कढ़ी चावल उन्होंने कहा वधीक चइजे तो अपने वो दा वो चटनी डोडा, कई प्रकार की, मतलब आज सिंधी व्यंजन में कई लोग, और फिर सिंधी पापड़, तो मैं समझता हूँ लोग मांग करके उस पापड़ में स्वाद है, वो चाहे लिज्जित हो चाहे अच्छी से अच्छी कंपनी का लाओ, उसमें नहीं होता।
डोडा चटनी जी। पापड़। जी।
एक बात जोड़ना जो चाहूँगा, जो आपने अभी तक शायद नहीं पूछा, कि मैंने सिंधी समाज के लिए ओवरऑल क्या किया।
जी।
आज मैं कह सकता हूँ कि राजस्थान के अंदर सिंधु शोध पीठ, जो कि सिंधी समाज के व्यक्त करे, तो मैंने आज अजमेर में सिंधु शोध पीठ की स्थापना की, एक कोटा में भी की, और एक करोड़ रुपए मैं भारत सरकार से, स्मृति ईरानी थी, वो लाया, और उसके बाद एक करोड़ मैंने यूनिवर्सिटी से दिलाया और दो करोड़ के ब्याज से।
जी। जी।
लेकिन अब हमें को सिंधी अच्छे लोग आ नहीं रहे जो सिंधु शोध पीठ को चलाएं, ये भी एक कठिनाई है।
जी। जी।
दूसरा, सिंधी महापुरुषों के पाठ मैंने पाठ्यक्रम में जुड़ा है और इस आज तक कभी नहीं जुड़े, जिससे संत कंवरराम का जुड़ाया, संत टेऊराम का जुड़ाया और अपने उदासीन पंथ के उनका मैंने उसे पाठ जोड़ा।
जी। जी। उदासीन जी। जी। हम्म,
तो इस प्रकार का छठी सा महाराजा दाहरसेन का पाठ जुड़ाया, हेमू कालानी का पाठ जुड़ाया, एक और सिंधी किताबों में नहीं जुड़ाया।
जी। जी।
ये पूरे राजस्थान के बच्चे जो बीस लाख से अधिक हैं उन सबको पढ़ने की जानकारी मेरे माध्यम से मिली, इसका मैंने प्रयास किया।
हम्म जी। जी जी।
सिंधी भाषा खुले, सिंधी में लोग पीएचडी करें, सिंधी में आगे एमए करें, उसके लिए परसेंटेज घटा करके एडमिशन जीसी और पूरे राजस्थान में उनके विभाग भी शुरुआत करवाए।
जी। जी।
इसलिए सिंधी समाज को बढ़ाने के लिए अलग अलग समय पे अलग अलग प्रयत्न किए हैं।
जी।
और आज भी मेरा एक मानना है जब तक राष्ट्रगान में पंजाब, Sindh, गुजरात, मराठा है, तब तक Sindh हमको कोई अलग हमसे कर नहीं सकता।
जिंदे नहीं कर सकता।
आज नहीं कल, जो आज मोदी जी के नेतृत्व में एक अखंड भारत की जो कल्पना आ रही है, तो मैं समझता हूँ कल्पना भी साकार होगी और हमको Sindh भी मिलेगा। नई जो नई पीढ़ी में जगाते रहने की आवश्यकता है।
जी।
ये इसराइल से उपयोग लेना चाहिए कि इसराइल भी जब भी उनको डिस्टर्ब किया था तो जहाँ मिलते थे कहते थे अगली बार हमारे मिलन यरूशलेम में होगा, तो हम भी कहें अगली बार हम Sindh में मिलेंगे, तो Sindh आज नहीं कल हमको मिलेगा।
जी। हम्म। जरूर मिले।
इस प्रकार के भाव हम जागृत नई पीढ़ी में करेंगे।
जी।
तो अभी तो पचहत्तर साल ही तो हुए हैं, अब इस पचहत्तर साल तो किसी देश की आयु में कुछ भी नहीं होते हैं, वो तो बाईस सौ साल के बाद उनको राष्ट्र मिला।
जी सर। हम्म। जी सर।
हमें इतनी पीड़ा नहीं कर, मुझे लगता है शायद इसी अपने सौ साल पूरे होने के पहले शायद अखंड भारत भी बनेगा, Sindh भी हमारा होगा, कश्मीर भी हमारा होगा।
जी सर।
इस प्रकार का एक दृश्य मोदी जी के नेतृत्व में भारत मजबूत बनेगा।
जी सर। जी सर। सर एक सवाल है जो सोशल मीडिया पे बहुत ट्रेंडिंग चलता है कि सिंधी बहुत कंजूस होते हैं, इस पे आप अपना क्या विचार रखेंगे?
मुझे लगता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो तो हर जाति में हर में कंजूस होते हैं देते समय और लेते समय, लेकिन धार्मिक कार्यों के लिए खर्च में दिल खोल करके देते हैं।
जी। जी।
मैं तो अजमेर में जितने भी कार्यक्रम किए या प्रदेश स्तर में किए, लोग खुले भाव से देते हैं, लेकिन लेने वाला कौन है, किस काम में उपयोग होगा, यह ज़रूर जानेंगे।
जी। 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 जी।
और फिर भी साधारणतया सामाजिक काम, धार्मिक काम, किसी के आज भी यहाँ पे कई संस्थाएं गरीब लोगों को आटा देते हैं, कोई अन्न देते हैं, किसी का प्रसाद बांटते हैं, पैसा तो देते हैं, लेकिन आप पॉलिटिकल डोनेशन लेने जाओ तो उसमें ज़रूर कहता है क्या सिंधी जगह मैंने कहा ना व्यापारी है, जब तक उसको लगेगा कि मेरा काम उसमें पड़ेगा तो वो काम मेरा हल होगा तो खुले मन से देगा, और बिना काम के ये मांगोगे तो संकोच करेगा।
जी। जी सर। जी। जी। हाँ। जी। जी सर। जी सर।
लेकिन सामाजिक कामों के लिए, धार्मिक कामों के लिए और कार्यक्रमों के लिए कभी ना नहीं
चेटीचंड त्योहार उसका सबसे बड़ा उदाहरण है।
करता।
अजमेर में जो चेटीचंड का त्योहार मनाया जाता है, I think करोड़ों का एक्सपेंस उसमें सिंधी करते हैं सिर्फ उस एक दिन के त्योहार को मनाने के लिए।
ज़रूर।
तो हमें नहीं लगता कि सिंधी कंजूस होते हैं।
और फिर जब जुलूस निकलता है तो जगह जगह जो प्रसाद बांटते हैं, मैं तो गरीब से गरीब दुकानदार भी अपने वो चीज लेकर के आगे आ जाता है, प्रसाद बांटता है।
जी। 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 जी।
उस समय उस दिन उसका पता नहीं, एक तो धंधा नहीं होता और फिर अपने धंधे के अलावा हजारों लाखों रुपए उसमें खर्च भी करता है।
हम्म। हम्म। जी।
कई जगह कोई डीजे लगाता है, कोई जुलूस में कई झांकियां बनवाता है, कई उसे ट्रक वगैरह की व्यवस्था करता है और जगह जगह जो वो उद्घोष करता है।
जी। झांकियाँ बनवाते हैं। जी। जी।
मैं समझता हूँ ऐसा सिंधी समाज को शायद कंजूस नहीं कहना चाहिए।
जी।
लेकिन एक कारण भी है, यदि आप कंजूसी की बात करोगे, हमने वो कठिनाइयाँ देखी हैं, पैसा कैसे कमाया जाता है ये समाज ने देखा है, एक एक पैसे के लिए, और फिर उस मेहनत से तो जब आपने ऊंचाई है तो निश्चित जो पुरानी पीढ़ी है उसमें उस पैसे का सम्मान और पैसे का महत्व वो ज़्यादा जानते हैं।
देखी है। देखा है। जी सर।
नई पीढ़ी आई, आज तो देख रहा हूँ सिंधी समाज के भी लड़के किस तरह से जो है पाँच पाँच पंद्रह पंद्रह हज़ार के जूते भी पहनते हैं, ड्रेस भी पहनते हैं।
जी, हाँ। जी सर।
इसलिए कंजूस कहाँ हुआ? इसलिए रहन सहन में परिवर्तन आया है, सोच में भी परिवर्तन आया है, लेकिन पुरानी पीढ़ी को पैसे का कैसे उपयोग किया जाए यह वास्तव में हमको बड़े लोगों ने सिखाया है।
जी सर। जी सर।
इसलिए आज भी मेरे लिए भी जब कोई बेटा मेरे लिए जूते लाता है या कपड़े सिलाता है, मैं पूछता हूँ कितने भाव का, बताता नहीं है या गलत बताया, कहेंगे पिताजी मना कर देंगे यार हम, मैं हज़ार रुपए की चप्पल पहन सकता हूँ तो पाँच हज़ार की क्यों पहनूं भाई।
हाँ। सही बात है।
ये हम पुरानी जो हमारी आयु की पीढ़ी है उसमें स्वाभाविक है, वो है।
जी। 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 सर एक सवाल करना चाहूँगा कि आने वाले कार्यकाल के लिए आपके आपकी क्या योजनाएं हैं सिंधियों के लिए भी और अजमेर वासियों के लिए भी?
देखो, आने वाले समय में निश्चित रूप से अवसर मिलता है, दायित्व मिलता है। अजमेर की सबसे बड़ी तो पानी की समस्या के समाधान को प्रायोरिटी पे लूँगा। अजमेर में व्यापार बढ़े, व्यापारियों की समस्याओं का समाधान करने में आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे कोई अच्छे इंडस्ट्रीज़ भी आए, बीच में कोशिश की लेकिन नहीं आ पाई, कोई पॉलिटिकल कंपल्शन भी रहते हैं।
जी।
और दूसरा राजस्थान में जो रहा है, एक बार पाँच साल सरकार हो, एक बार पाँच साल हो, तो जो पाँच साल मेहनत है दूसरी आती है उस पर पानी फिर देती है।
जी। क्रेडिट ले जाते हैं।
ये भी बड़ी समस्या है। और साथ में अजमेर एक राजस्थान सेंटर तो पर्यटन की दृष्टि से अजमेर डेवलप हो।
जी।
जैसे मैंने कहा ना, ये पाथवे उसका है।
जी।
आज यदि पाथवे घूमेगा, मैंने साइंस पार्क का इस सरकार ने मेरा प्रस्ताव रोक रखा है।
जी।
आज साइंस पार्क बच्चों के लिए मैंने सेंक्शन करा लाया, केंद्र से पैसा भी आ गया और उसको ज़मीन भी अलॉट करवा दी, लेकिन सरकार ने उस पर कुंडली मार रखी है।
जी।
तो साइंस पार्क देखते हो चार घंटे देखिए, यानी अजमेर को इस तरह विकसित करना ताकि बाहर आने वाला पर्यटक कम से कम दो दिन अजमेर रुके। अजमेर रुकेगा तो निश्चित रूप से कहीं ठहरेगा होटल में, होटल में ठहरेगा तो कुछ खाएगा पिएगा तो रेस्टोरेंट चलेंगे और गरीब ठेले वाले भी उसे कमाएंगे, यानी इकोनॉमी उस पर्यटन के साथ जुड़ी हुई है।
जी। जी। जी।
इसलिए आपने देखा होगा कि अभी सारी ये डेवलपमेंट उसी दिशा में हमने कोशिश की है।
हम्म। जी।
तो आगे से पर्यटन की दृष्टि से यहाँ के आसपास का क्षेत्र और डेवलप हो, उस डेवलप करके लोगों के पर्यटन स्थल बढ़ाए जाए।
जी।
एक अजमेर एजुकेशनल हब रहा है, हालांकि मैं एजुकेशन मिनिस्टर रहा, कुछ मैंने कोशिशें की, लेकिन हब बनने की चूँकि जयपुर पास में होने के कारण तो काफ़ी इधर चला गया, तो एक कोटा बन गया, लेकिन उस तरह ये एजुकेशन हब बने, ये भी मेरे सोच में रहा है।
जी। जी।
और समाज के लोग के बारे में आपने पूछा, यहाँ के चूँकि अधिकतर व्यापारी जो सिंधी समाज के हैं, उनकी कठिनाइयों का समाधान करना, कुछ नए नए जो इंडस्ट्री वो खोलना चाहते हैं, उनके ज़मीन है, दूसरी चीज़ें हैं, उसमें सुविधाओं में राहत मिले, कोई लोन लेना चाहे, सरकार के द्वारा आने वाली बाधाओं को मैं उनका भी समाधान करूं।
जी। जी। जी।
और अजमेर एक पूरे राजस्थान के नक्शे पर उभर आए। वो ये नक्शे पर इसलिए उभर नहीं आ रही है कि एक तो यहाँ पे पानी की समस्या, कोई भी इंडस्ट्री आती है तो उसको पानी चाहिए। धीरे धीरे फिर भी कुछ इंडस्ट्रीज डेवलप होने शुरू हुई है।
जी।
तो अच्छा व्यापारी है, ये व्यापार का एक अच्छा केंद्र बने, ये एक होगी ताकि यहाँ का व्यक्ति अच्छी तरह कमा सके, अच्छी तरह घूम सके आसपास है, जैसा पर्यटन की दृष्टि से आनंद की अनुभूति, लेकिन ना बगीचे वगैरह सारे हम लोग डेवलप कर रहे हैं तो वो हो।
केंद्र बने। जी। जी। जी सर।
और साथ में यहाँ के बच्चों को एक बाहर जाते हैं, उनके जैसे पासपोर्ट कार्यालय मैंने यहाँ खुलवाया, यहाँ के बच्चे काफ़ी बाहर जाते हैं, उनको कई कठिनाई है तो पासपोर्ट कार्यालय, इस तरह के बाहर जाने के जो जा रहे हैं, वहाँ की जो भाषाएं हैं उसको भी अजमेर में सिखाने की व्यवस्था हो।
जी। जी। पास
मैं चाइना जाना चाह रहा हूँ उसको चाइना भाषा सीखने की, स्पेन जाना चाह रहा हूँ स्पेनिश भाषा सीखने की, इस तरह की कुछ कल्पनाएं हैं जो यहाँ पे कुछ कोर्सेज खोलें तो आप बाहर भी जा सकें और बाहर के लोग यहाँ आएँ, यहाँ की अनुभूति करें और यहाँ के इकोनॉमी में भी भागीदारी बने।
स्पेनिश होनी चाहिए। जी। जी।
और अजमेर वास्तव में जो यहाँ की राजधानी बनते बनते रह गया, वह कम से कम उसके नज़दीक उस स्वरूप को प्रदान करे, ये मेरा सोच है।
हम्म। जी। जी सर। सर अब राजनीति से हटके एक बात करते हैं, सिंधी समाज के बारे में बात करते हैं। सिंधी समाज में बहुत सारे मुहावरे, बहुत सारे फहाके हैं। आपका पसंदीदा फहाका कौन सा है सिंधी में?
तो ये तो बस पसंद का तो <laughs> बहुत सारे हैं, इसलिए मैं समझता हूँ कि पहाके पुराने, अ, अब याद भी एकदम से नहीं आ रहा है।
जी।
बाकी पहाकों की मैंने काफ़ी प्रशिक्षण इत्यादि भी मैं एक कोर्स चलाया था, उसमें गया था, तो काम करें तो उसका अच्छा रहता है, क्योंकि किसी को कहा ना फिर कहीं उसकी भावनाओं से कहीं थोड़ा सा ठेस लगे, इसलिए उसको रिपीट नहीं करना चाहिए।
ठीक है। जी। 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 जी, जी, जी। जी। सर सिंधी समाज के लिए आप सिंधी में क्या कहना चाहेंगे?
मां पंहिंजे समाज खे अपील कंदुसि त घर में सिंधी ॿोली ॻाल्हायो, पंहिंजी संस्कृति खे ज़िंदा रखो ऐं जेके सिंधी त्योहार आहिनि उहे पाण मल्हायूं ऐं घर में चेटी चंड जे सां गॾोगॾु पाण घर में ॿारनि खे सिंधी सेखारण लाइ हिकिड़ी सिंधी कैसेट घर में सुबुह जो अधु कलाक पाण हलायूं, सिंधी अख़बार रखूं, झूलेलाल जो चित्र घर में इष्ट देव जो चित्र रखूं ऐं Sindh जो नक़्शो रखूं ऐं ॿारनि खे Sindh में ॿुधायो त असीं सखर जा हुआसीं, जेकबाबाद जा हुआसीं, लाड़काणे जा हुआसीं ऐं उतां यादि ॾियारे करे ऐं जीअं, अ, शिवाजीअ खे माता जीजा ॿुधायो, पंहिंजे ॿारनि खे बि करे Sindh जूं कहाणियूं, Sindh जो इतिहास, ऐं मां त चवंदुसि मां सिंधी आहियां, इन जे गर्व जी अनुभूति कनि, छाकाणि Sindh अहिड़ो प्रांत रहियो आहे त विदेश मां जेके आक्रमण करे आया सभिनी खां पहिरीं उन सां सिंधी ई जूझिया, उन सां जूझी करे पोइ हिते आया।
जी। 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 हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। सिंधी जोजा।
ऐं त Sindh जा महाराजा ॾाहिर सिंह जो इतिहास ॿुधायूं, हेमू कालनि जा नंढनि नंढनि ॿारनि खे ॿुधाए करे देश भक्ति सां उन्हनि खे जोड़ियूं, इहे कहाणियूं ॿुधाईंदासीं त निश्चित रूप सां ॿारनि में हिकु भाव जॻंदो ऐं इहा हमेशह जोत जलायूं त हिकु ॾींहुं Sindh हलंदासीं, अखंड भारत ठहंदो, Sindh असांजो आहे ऐं जेसि ताईं पंजाब Sindh गुजरात मराठा आहे तेसि ताईं Sindh असां खां अलॻि थींदो कोन।
जी। जोड़े सघनि। हम्म। जी।
एतिरो आत्मविश्वास नई पीढ़ी में हलंदासीं त पुरानी पीढ़ी वेंदी भली त नई पीढ़ी हिन जोत खे जॻह रखंदी। अहिड़ो मां सभिनी माउ पीउनि खे, सभिनी सिंधियुनि खे अपील कंदुसि। लास्ट हिकु नौजवान अपील कंदुसि, तव्हां राजनीति में बि अचो, तव्हां एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज़ में अचो, व्यापार सां गॾोगॾु हाणे ॿियनि क्षेत्रनि खे बि पकड़ियो। आई टी में त ख़ैर काफ़ी अची रहिया आहिनि, आई टी में अचो, कंहिं न कंहिंजे प्रोफेशन सां पंहिंजो ख़ुदि जो बि नालो अॻिते वधायो, पंहिंजे अजमेर जो नालो वधायो, राजस्थान जो वधायो ऐं देश जो वधायो। त असां सिंधियुनि जो कंट्रीब्यूशन आहे ऐं उन लाइ पहिरियों गुण मां सिंधी आहियाँ, इन फ़ख़्रु गर्व सां इहो चवे।
मां सिंधी। जी सर। सर हिकु ख़ाली लास्ट क्वेश्चन मां तव्हां पुछणु चाहींदुमि, मूंखे ख़बर आहे तव्हां समय जा पाबंद आहियो, त हिकु ख़ाली लास्ट क्वेश्चन मां पुछणु चाहींदुमि की असांजे घर वारनि, असांजे वॾनि ॾाढी सारी कहानियूं ॿुधायूं जेॾी महिल हीउ पार्टीशन महिल Sindh मां आया, त कहिड़ी कहानी तव्हांखे यादि आहे, कहिड़ी कहानी तव्हां असांजी ऑडियंस सां शेयर करणु चाहींदा?
अञा Sindh मां जीअं पार्टीशन थियो, मां सम्झां थो त उहो दृश्य, हालांकि गदर फ़िल्म जॾहिं आई हुई उन में कुझु दृश्य साम्हूं हुया, पर Sindh में असीं वॾे पोस्ट ते हुआसीं, असां पैसे वारा हुआसीं, असां वटि सभु लोग कमु कंदा हुया, पर हाणे पाण हिते आया आहियूं।
हम्म। जी।
बाबा मूंखे ॿुधाईंदा त Sindh भारत खां अलॻि न थिए, उन लाइ उते सॼी योजनाऊं ठाहियूं।
जी।
इवन चवंदा हुआ असीं त अंडरग्राउंड बम ठाहिण जी फैक्ट्री ठाही, हिकिड़ो बम पहिरीं फाटी वियो, मिलिट्री अची घोरियो, तव्हां रवाना थी करे आया आहियूं।
हम्म। जी। जी।
त Sindh सां पंहिंजनि सभिनी जेको इतिहास आहे उन जी ध्यान रखी करे पाण ॿारनि खे कहाणियूं ॿुधायूं ऐं हिते चऊं त उन Sindh जा त्योहार मल्हायूं त उन में भागीदार थियूं ऐं समाज में बि पंहिंजे आस पड़ोस में, पड़ोस खे, शहर में, मोहल्ले में या प्रदेश में पाण सभु हिकु ॼिणो ऐं गॾोगॾु हिकु निवेदन तव्हां हिन माध्यम सां कयां न कयां, हिक ॿिए जी टंग न खिची करे, हिक ॿिए सां कंधे से कंधा मिलाए करे सिंधियत खे अॻिते वधायूं ऐं उन लाइ कुझु टाइम बि कढूं।
जी। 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 अॻियाँ वधायूं।
इहो मुंहिंजो निवेदन।
Thank you so much sir. ये हमारा सौभाग्य था कि अजमेर के चहीते विधायक श्रीमान Vasudev Devnani जी हमारे साथ जुड़े। धन्यवाद सर, आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। Thank you so much. तो आज हमारे साथ इस शो में मौजूद थे सिंधी समाज के व्यक्तित्व श्रीमान Vasudev Devnani जी, जिनसे मिलकर बेहद गर्व और खुशी महसूस हो रही है। ऐसे ही व्यक्तित्व और उनसे जुड़ी कहानियां हम आपके लिए लाते रहेंगे इसी शो में जिसका नाम है the Sindh to Hind show. अभी के लिए मैं आप ही का होस्ट, आप ही का दोस्त आपसे विदा लेता हूँ। जय झूलेलाल।